LKN vs CSK Lucknow की टीम और चेन्नई की टीम, यानी कि लखनऊ सुपर जायंट्स और चेन्नई सुपर किंग की टीम, दोनों ही टीम की क्या प्लेइंग इलेवन रहेगी, दोनों ही टीम के आपको जो है किस प्लेयर को लेना चाहिए और जो है प्लेइंग इलेवन के साथ साथ यहाँ पर आपको जो है पूरा स्टैट्स भी बताया जाएगा। वीडियो को यार पूरा देखना, पूरा अगर आप देखोगे तो भाई आपको बहुत जो है फायदा होने वाला है। और अगर मैं बात करूँ तो एक एक चीज़ जो है डीपली तरीके से यहाँ पर कवर करूंगा, जैसे कि जो है Pitch Report क्या रहेगी LKN vs CSK match में, और यहाँ की जो है ग्राउंड की जो है डीपली इन्फॉर्मेशन है। साथ ही साथ दोनों ही टीम के हमने जो है यहाँ पर जो है लास्ट ईयर के परफॉर्मेंस जो है चेन्नई सुपर किंग के बताए हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है लखनऊ सुपर जायंट्स की जो टीम है वो अभी नहीं है बिल्कुल, तो उन्होंने कोई लास्ट ईयर मैच नहीं खेला था। वहीं पे अगर मैं बात करूँ तो प्लेयर्स बैटल है और दोनों ही टीम की प्लेइंग इलेवन के साथ साथ यहाँ पर रिसेंट जो है फॉर्म है, यानी कि लास्ट मैचेस की जो है परफॉर्मेंस है, जो है अच्छे अच्छे जो पिक्स होंगे वो आपको बताऊंगा, ग्रैंड लीग की पिक्स बताऊंगा। और जो है इस वीडियो में आप जो है गिव में तीन सौ rupees Paytm cash, Google Pay, PhonePe भी विन कर सकते हो। तो काफ़ी मजेदार और अच्छा ये वीडियो होने वाला है LKN vs CSK का। वीडियो को भाई बस पूरा देखना, पूरा देखोगे यार आपको बहुत मजा आएगा इस वीडियो में। और इस वीडियो में आपको ऐसी ऐसी जानकारियां मिलेंगी जो पूरी यूट्यूब चैनल पर शायद से आपको देखने के लिए न मिले। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको स्पोर्ट्सी एप्लीकेशन के बारे में बता देता हूं। यार काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है स्पोर्ट्सी, इसको डाउनलोड कर लेना। ROYALBRO इसका Refercode है। अगर आप देखोगे तो भाई काफ़ी अच्छे अच्छे जो है यहाँ पे आपको जो है कॉन्टेस्ट भी देखने के लिए मिलते हैं। और अगर मैं बात करूँ तो भाई इसके जो है इंस्टेंट विड्रॉ आपको मिलता है। और भाई अगर मैं बात करूँ तो क्रेडिट का आपको यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता। मैं आपको यहाँ पर जो है टीम भी रेडी करके दिखा सकता हूँ, बट बहुत सारे लोगों ने बोला कि भाई Dream11 पर ही जो है टीम रेडी किया करो, तो मैं Dream11 पे आपको रेडी करके टीम दिखाऊंगा। आप Dream11 वाली जो टीम है ना वो सेम टीम यहाँ पर भी चाहो तो यार जो है आप या लगा सकते हो। और गिवे भी यहाँ पे चल रहा है तो देख सकते हो गिवे में भी आप जो है पार्टिसिपेट कर लेना। दस हज़ार प्राइस पूल के लिए यहाँ पर गिवे भी चल रहा है। और एप्लीकेशन भाई काफ़ी अच्छी है, शिवम दुबे इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। मेरे को तो बहुत अच्छी जो है एप्लीकेशन लगी। आपको अगर जो है यहाँ पर खेलना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लिंक जो है चेकआउट कर लीजिए। ROYALBRO Refercode है, Refercode भी आप जरूर से डाल देना। अब मैच की तरफ बढ़ते हैं, LKN vs CSK match number seven है TATA IPL का। ये मैच जो है शाम को सात बज के तीस मिनट पे Brabourne Stadium जो है Mumbai में खेला जाएगा। यहाँ की अगर मैं बात करूँ जो पिच है ना वो बैटिंग को अच्छा जो है सपोर्ट करती है। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो सेकंड इनिंग में जो है हमें अच्छा जो है एडवांटेज बैटिंग के लिए देखने के लिए मिलता है। इस Venue पे टोटल देखोगे तो भाई पांच ही मैचेस हुए हैं जिसमें जो है तीन बार बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, दो बार बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। यहाँ का अगर आप हाईएस्ट स्कोर देखोगे दो सौ एक रन है और लोएस्ट स्कोर देखोगे एक सौ तिहत्तर है। एक सौ अट्ठासी से एक सौ नब्बे के आसपास जो है यहाँ पर एवरेज स्कोर बनता हुआ दिखाई दे रहा है लास्ट मैचेस की जो है बेसिस पे। स्कोरिंग पैटर्न की बात कर ले, एक सौ सत्तर रन से नीचे का स्कोर यार दो बार बना है और एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे से एबव जो है यहाँ पर दो बार स्कोर बना है। इस Venue पे जो लास्ट मैच खेला गया था आईपीएल का ही मैच खेला गया था, Mumbai इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स के बीच में सत्ताईस मार्च को मैच हुआ था। दिल्ली कैपिटल्स ने चार मैच से वो मैच जो है विन किया था। यहाँ पर देख सकते हो एवरेज स्कोर थोड़ा सा बेलो रहा था। उसके पहले अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर भाई छः सात साल पहले जो है मैचेस हुए थे दो में, तो उनके भी हमने स्टैट्स लिखे हैं, वो भी आप यहाँ पे पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। लास्ट मैच में क्या हुआ था आप देख सकते हो, 175 के नियर अबाउट स्कोर रहा था, टोटल जो है 11 विकेट गिरी थी। सेकंड जो इनिंग थी उसमें जो है यहाँ पर बैटिंग को जो है यहाँ पर बैटिंग अच्छी देखने के लिए मिली, तो ये जो है काफ़ी अच्छा रहा भाई। हमने जो आपको Pitch Report बताई है उसी हिसाब से जो है आप अपनी टीम भी क्रिएट करना। Head 2 Head का देखो दोनों ही टीम के एल एल एस जी और सी सी एस के की टीम के बीच में कोई भी अभी Head 2 Head का जो है रिकॉर्ड नहीं है, क्योंकि दोनों ही टीमों ने कभी भी जो है आमने सामने अपने फेस नहीं किया है। वहीं दोनों ही टीम की रिसेंट फॉर्म की बात करूँ, सी एस के भी अपना लास्ट वाला मैच हार के आ रही है और एल एस जी भी अपना जो है लास्ट वाला मैच हार के आ रही है। अगर मैं बात करूँ LKN की टीम की, लास्ट मैच की अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे तो वन इन्होंने जो है स्कोर किया था, छह विकेट के नुकसान पे। बैटिंग इन्होंने फर्स्ट करते हुए जो है अपना मैच गवा दिया था। सेम जो है यहां पर हुआ था सीएसके के भी साथ में, बैटिंग फर्स्ट करते हुए उन्होंने मैच गवाया था केकेआर के अगेंस्ट में। यहाँ पे सीएसके की टीम जो है सिर्फ 131 ही कर पाई थी, इनके जो टॉप ऑर्डर के बैट्समैन थे वो बिल्कुल ही बुरी तरीके से जो है फेल हो गए थे। लास्ट फाइव मैचेस की डिटेल है चेन्नई सुपर किंग की, तो वो भी आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। प्लेयर्स बैटल की बात करते हैं जो कि हमारी वीडियो का काफी इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है, तो प्लेयर्स बैटल देख लेते हैं। दीपक चाहर ने क्विंटन डी कॉक को तीन बार आउट किया है, अठहत्तर बॉलों में 106 रन दिए हैं। दीपक चाहर ने केएल राहुल को 75 बॉलें करी हैं, 120 रन और कोई विकेट नहीं। रविंद्र जडेजा ने मनीष पांडे को दो बार आउट किया है, जबकि डीजे ब्रावो ने एविन लुइस को तीन बार आउट किया है। डीजे ब्रावो ने मनीष पांडे को चौंतीस बॉलें करी हैं, अड़तालीस रन देके दो बार आउट किया है। रविंद्र जडेजा ने दीपक हुड्डा को 22 बॉलें करी हैं, 24 रन देके एक बार आउट किया है। दीपक चाहर ने कृणाल पांड्या को 21 बॉलें करी हैं, 30 रन देके एक बार आउट किया है, जबकि डीजे ब्रावो ने क्विंटन डिकॉक को दो बार आउट किया है, 16 बॉलों में 18 रन दिए हैं और डीजे ब्रावो ने दीपक हुड्डा को जो है 16 बॉलों में 16 रन देके दो बार आउट किया है। तो यहाँ पर एक एक प्लेयर एक प्लेयर का नाम जो है बार बार आ रहा है, वो है डीजे ब्रावो। आप देख सकते हो काफी बार आउट कर चुके हैं बहुत सारे प्लेयर्स को, और रविंद्र जडेजा ने भी जो है दीपक हुड्डा और जो है मनीष पांडे को आउट किया है। सो ये आइडिया जो है इन लोगों को लग जाता है कि भाई जो है हम आउट कर सकते हैं, इनको जो है कैसे बॉल हमें डालनी चाहिए, ये एक्सपीरियंस जो है इन प्लेयर्स को हो जाता है इंटरनेशनल लेवल पर। बाकी अगर मैं बात करूं अभी दीपक चाहर की कोई भी गाइज न्यूज नहीं है कि वो जो है खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, फिट है या नहीं फिट नहीं फिट है। जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूं तब तक कोई भी जो है जगह पे यहाँ पे अभी कोई भी दीपक चाहर से रिलेटेड कोई भी न्यूज नहीं है। अगर कुछ भी ऐसी न्यूज होती है तो भाई मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे बता दूंगा। सीएसके के वर्स हम देखते हैं बैट्समैन का और जो है एलएसजी के जो बॉलर है तो उनका जो है हम देखते हैं यहाँ पर प्लेयर्स बैटल। शहबाज नदीम ने रायडू को तीन बार आउट किया है, 48 बॉलों में छाछठ रन दिए हैं। शहबाज नदीम ने रॉबिन उथप्पा को भी दो बार आउट किया है, बयालीस बॉलों में 60 रन दिए हैं। वहीं अगर मैं बात करूं कृणाल पांड्या ने उथप्पा को 27 बॉलें करी हैं, 30 रन एक बार आउट किया है। कृणाल पांड्या ने रायडू को 25 बॉलें करी हैं, 28 रन देके दो बार आउट किया है। आवेश खान ने एमएसडी को 18 बॉलें करी हैं, 24 रन और दो बार आउट किया है। कृणाल पांड्या ने रविंद्र जडेजा को दो बार आउट किया है, 15 बॉलों में 15 रन दिए हैं। कृष्णप्पा गौतम ने रॉबिन उथप्पा को 14 बॉलें करी हैं, सिर्फ 7 रन दिए हैं और दो बार आउट किया है। तो ये गाइस जो है प्लेइंग इलेवन यहाँ पे जो है प्लेयर्स बैटल रहने वाली है। प्लेयर्स बैटल का आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। बाकी अगर मैं बात करूं यहाँ पर प्लेइंग इलेवन की, सबसे पहले लखनऊ सुपर जायंट्स एलएसजी की जो हम प्लेइंग इलेवन देखेंगे, लोकेश राहुल के साथ में क्विंटन डिकॉक ओपन करेंगे, वन डाउन पे इवन लुइस है, उसके बाद मनीष पांडे हैं, फिर दीपक हुड्डा है, आयुष जो है बदोनी है, उसके बाद कृणाल पांड्या है, दी चमीरा है, आवेश खान है, मोइस खान है, उसके बाद जो है रवि बिश्नोई है। तो ये जो है यहाँ पर प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। आप देख सकते हो कि रवि बिश्नोई यहाँ पर जो है स्पिनर है, साथ ही साथ कृणाल पांड्या भी स्पिनर है और जरूरत पड़ने पर जो है दीपक हुड्डा से भी जो है बॉलिंग कराई जा सकती है। बाकी लेफ्ट आर्म जो है फास्ट गेंदबाज यहाँ पे मोनिस खान मिलते हैं और यहाँ पे दो आपको जो है राइट आर्म फास्ट जो है गेंदबाज मिलते हैं, आवेश खान और जो है डी चमीरा, जो कि दोनों डेथ में जो है मे बी गेंदबाजी शायद से कराएं, वो डेथ के जो है स्पेशलिस्ट है और पावर प्ले में भी जो है गेंदबाजी कराएंगे। सीएसके की टीम की अगर मैं बात करूं, सीएसके की टीम की तरफ से आप देखोगे डेविड कॉनवे के साथ में ऋतुराज गायकवाड़ ओपन करेंगे, वन डाउन पे रॉबिन उथप्पा है, उसके बाद अंबाती रायडू है, रविंद्र जडेजा है, शिवम दुबे है, एमएसडी है, उसके बाद मिशेल सेंटनर है, डीजे ब्रावो है, एडम मिलने हैं और तुषार देशपांडे हैं। तो ये जो है सीएसके की यहाँ पर प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। इनके प्लेयर रोल भी हमने लिखे हुए हैं, कौन सा प्लेयर लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, कौन सा प्लेयर राइट हैंडेड बैट्समैन है, वो सारा चीज़ जो है यहाँ पर लिखा हुआ है। लास्ट मैच की परफॉर्मेंस देख लेते हैं। सबसे पहले एलएसजी की अगर मैं बात करूं, लोकेश राहुल जीरो पे गए, क्विंटन डिकॉक सात रन पे गए, इवन लुइस दस रन पे गए और मनीष पांडे छह रन पे गए। उसके बाद दीपक हुड्डा ने जो है पारी संभाली और आयुष बदानी ने अच्छा जो है साथ दिया, दोनों ने जो है पचासा जड़ा। उसके बाद कृणाल पांड्या ने भी जो है ट्वेंटी वन not out किए। और यहाँ पर अगर आप बॉलिंग देखोगे तो किस प्लेयर को जो है कितना ओवर मिला है वो हमने यहाँ पे लिखा है, और भाई किसने कौन सा ओवर डाला है, यानी कि डी चमीरा ने आप देख सकते हो पावर प्ले में भी डाला है और डेथ में डाला है, आवेश खान ने भी पावर प्ले में डाला है और डेथ में जो है गेंदबाजी करी है। तो दोनों काफी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। मिडिल ओवर में जो है कृणाल पांड्या काफी अच्छी जो है किफायती गेंदबाजी करते हैं, तो इनका ध्यान रखिएगा। सीएसके की टीम की तरफ से अगर मैं बात करूं तो डेविड कॉनवे तीन रन पे गए, ऋतुराज गायकवाड़ जीरो रन पे गए, रॉबिन उथप्पा ने जरूर से अट्ठाईस रन किए, रायडू ने पंद्रह रन किए, रविंद्र जडेजा ने छब्बीस not out किए, शिवम दुबे जो है तीन रन पे आउट हुए, जबकि एमएसडी ने जो है फिफ्टी किया, वो भी not out किया। तो काफी बड़ी इनिंग्स के लिए, काफी अच्छी इनिंग्स के लिए बहुत दिन बाद जो है एमएसडी को देखने के लिए मिला, जो है एमएसडी ने जो है फिफ्टी जड़ा, भाई मतलब दिल खुश हो गया था, पैसा वसूल हो गया था। भले ही सीएसके की टीम हार गई थी लेकिन पैसा तो वसूल ही हो गया था। यहाँ पे अगर आप देखोगे लास्ट मैच की इनकी बॉलिंग डिटेल्स है, तुषार देशपांडे जो है मोस्टली पावर प्ले में जो है गेंदबाजी करते हैं, जबकि अगर मैं बात करूं तो एडम मिलने और डीजे ब्रावो जो है आपको बता दें डेथ में गेंदबाजी करते हुए आपको मिल जाएंगे। लास्ट मैच की इनकी बॉलिंग डिटेल्स है, डीजे ब्रावो ने जो है आपको यहाँ पे बता दें लास्ट मैच में तीन विकेट निकाले थे। टॉप पिक्स की बात कर लेते हैं। टॉप पिक्स यानी कि की प्लेयर, इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन से रहेंगे। ऋतुराज गायकवाड़ हो गए, मनीष पांडे हो गए, लोकेश राहुल हो गए, डीजे ब्रावो हो गए, इवन लुइस हो गए, रविंद्र जडेजा हो गए, रॉबिन उथप्पा हो गए, क्विंटन डिकॉक हो गए। ये अच्छे अच्छे जो है मैंने आठ प्लेयर्स को यहाँ पे लिखा है। बाकी तीन प्लेयर अगर आप फाइंड कर लोगे तो आपकी स्मॉल लीग की टीम जो है लगभग लगभग रेडी हो जाएगी। स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन आपको किसको करना है, लोकेश राहुल, रविंद्र जडेजा, क्विंटन डिकॉक। ये तीन जो है मेरी नजर में सबसे बेस्ट आपको ऑप्शन मिलती है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, तो इन्हीं को मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि कैप्टन वाइस कैप्टन करो। ग्रैंड लीग में अगर आप जा रहे हो, DJ Bravo, Ruturaj Gaikwad, Manish Pandey, Evin Lewis और रॉबिन उथप्पा, ये जो है पांच ग्रैंड लीग में कल जो है मैं इनको वन बाई वन करके जो है कैप्टन करने वाला हूं। बाकी कल सुबह में आपको जो है मैं छह ग्रैंड लीग की टीम वाली वीडियो देने वाला हूं, वो वीडियो यार जरूर से देख लेना भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि सुबह में कल इसी चैनल पर जो है आपको मिलने वाले हैं छह ग्रैंड लीग की टीम्स वाली वीडियो, और वो वीडियो जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है। उस वीडियो को बहुत सारे लोग जो है पसंद करते हैं। अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि वो वीडियो यार बहुत इंपॉर्टेंट होती है। यहां पर हमने क्या किया है, एलएसजी के जो है पूरी फुल स्क्वाड डिटेल और सीएसके की पूरी फुल स्क्वाड डिटेल लिखी है। तो दोनों ही टीम की काफी बड़ी जो है स्क्वाड है, लगभग 20-25 मेंबर का स्क्वाड है, तो वो भी आप जो है यहां पर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। गाइस टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करना मत भूलना। टेलीग्राम मैंने आपको पहले ही बताया कि टेलीग्राम पे आपको जो है मोस्टली इन्फॉर्मेशन मिलती है। यहाँ पर मैं अपनी Dream11 की टीम भी शेयर करता हूँ, तो टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लेना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी। स्पोर्ट्स एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लेना, उसकी भी लिंक मैंने ऑलरेडी जो है दे रखी है, तो स्पोर्ट्स एप्लीकेशन भी काफ़ी अच्छी है और बेहतरीन है, उसको डाउनलोड कर लेना। ROYALBRO Refercode डालना मत भूलना। एल LKN वर्सेस जो है C S, C S K की, यहाँ पर हम देखते हैं अपनी जो है, जो है Dream11 की स्मॉल लीग की टीम। यहाँ पे अगर मैं इन्वेस्टमेंट बताऊं तो भाई इन्वेस्टमेंट मेरा इस मैच में रहने वाला है। मैच मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है और इस मैच में मैं इन्वेस्ट करने वाला हूँ। यहाँ पे क्रिएट टीम पे चलते हैं, विकेट कीपर सेक्शन से शुरुआत करेंगे। लोकेश राहुल, क्वांटन डिकॉक और एमएसडी, तीन ऑप्शन मिलती है। यहाँ पे अगर मैं बोलूँ तो ग्रैंड लीग में एमएसडी को आप ट्राई कर लेना, लास्ट मैच में जैसे जो है आपने ग्रैंड लीग में लेकर गए थे आप जो है एमएसडी को। बाकी यहाँ पे क्वांटन डिकॉक और लोकेश राहुल ये मेरे जो है यहाँ पर हंड्रेड परसेंट मेरी टीम में रहेंगे। कोई ले या ना ले, मैं दोनों को अपनी टीम में स्मॉल लीग में हंड्रेड परसेंट लेके जाऊंगा। बढ़िया पिक रहने वाले हैं, मैंने लिया है। ऋतुराज गायकवाड़ हमारी टीम में आएंगे, मनीष पांडे हमारी टीम में आएंगे। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो देखो यार, आप एवन लुइस को ले सकते हो, रॉबिन उथप्पा को ले सकते हो। मैंने यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो यार रॉबिन उथप्पा को प्रेफर किया है। आप चाहो तो एवन लुइस के साथ में जा सकते हो, रायडू के भी साथ में जा सकते हो। और मैं जो है दोनों को ग्रैंड लीग में मोस्टली टीम्स में कैप्टन करूंगा दो तीन टीम में, इसीलिए जो है स्मॉल लीग से जो है इनको उतना नहीं ले रहा हूँ, प्रेफर नहीं कर रहा हूँ। दीपक हुड्डा ने लास्ट मैच में बॉलिंग करी थी और जो है 50 प्लस का स्कोर भी किया था। क्या इस मैच में जो है बॉलिंग करेंगे? नहीं भाई, कोई जरूरी नहीं है कि दीपक हुड्डा से जो है बॉलिंग करवाई जाए। तो ये देखने की बात होगी दीपक हुड्डा को जो है ओवर कितने मिलते हैं। मे बी शायद से ओवर मिले भी तो सिर्फ दो ओवर मिले, तो इसलिए जो है अपनी टीम में मैंने नहीं लिया है। रविंद्र जडेजा 100% हमारी टीम में रहेंगे। साथ ही साथ आप यहाँ पे चाहो तो कृणाल पांड्या बहुत बढ़िया ऑप्शन मिलती है भाई, ये विकेट टेकिंग ऑप्शन है और रन भी करके आपको दे सकते हैं, सेम दीपक हुड्डा के जैसे। तो कृणाल पांड्या को आप ले लो या फिर शिवम जो है इनको ले लो, दीपक हुड्डा को, ये देख लेना आपके ऊपर है। यहाँ पर एक जो है बेहतरीन आपको पिक मिलती है, सिर्फ चार परसेंट सिलेक्शन है शिवम दुबे का। भाई ये बंदा बैटिंग बॉलिंग दोनों कर लेता है, इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, ग्रैंड लीग में मस्ट have जो है चॉइस रहेगी। सैटनर को भी आप जो है ट्राई कर सकते हो, बैटिंग बॉलिंग ये भी जो है कर लेते हैं। बाकी अगर अगर मैं बात करूं ए बदोनी, इन्होंने लास्ट मैच में भाई 50 का स्कोर किया था और काफ़ी अच्छी इनिंग्स खेली थी। देख लो परसेंटेज जो है सिर्फ और सिर्फ जो है 20% है, 78 पॉइंट दिए थे। ग्रैंड लीग में जो है ऐसे प्लेयर्स आपको काफ़ी काफ़ी अच्छी जो है रैंक करवाते हैं, तो देख लेना जो है मिडिल ऑर्डर में आएंगे और जो है अगर आप लेना चाहते हो तो ले सकते हो। स्मॉल लीग में मैं प्रेफर नहीं करूंगा। वहीं अगर मैं बात करूं बॉलिंग सेक्शन से तो डीजे ब्रावो डेफिनेटली हमारी टीम में आएंगे 100%, मैं इनको अपनी टीम में लेके जा रहा हूं। डी चमीरा को लिया है। बाकी अगर मैं बात करूं आवेश खान हमारी टीम में आएंगे और यहां पर अगर मैं बात करूं तो तुषार देशपांडे को अपनी टीम में लिया है।
और यहाँ पर उसके बाद जो है रवि बिश्नोई को मैंने अपनी टीम में लिया है। तो ये मेरी जो है टीम यहाँ पर बनके रेडी हो गई है। लगभग लगभग ऑलमोस्ट आप मान के चलो ये फाइनल टीम रहने वाली है। टीम का एक बार प्रीव्यू आपको दिखा देते हैं। इस टीम में आप देखोगे तो क्विंटन डिकॉक है, लोकेश राहुल है, रॉबिन उथप्पा है, मनीष पांडे है, ऋतुराज गायकवाड़ है, रविंद्र जडेजा है और डीजे ब्रावो है और डी चमीरा है, आवेश खान है, रवि बिश्नोई है और तुषार देशपांडे है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कैप्टनसी की तो नो डाउट यहाँ पर मेरे जो कैप्टन रहने वाले हैं लोकेश राहुल ही रहेंगे। और वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करूँ तो देखो यार रविंद्र जडेजा जो है मैंने यहाँ पे वाइस कैप्टन किया है। क्विंटन डिकॉक एक बहुत बेहतरीन आपको ऑप्शन मिलती है, क्विंटन डिकॉक को भी जो है आप यहाँ पर कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जो है दे सकते हैं। तो टीम का एक बार जो है प्रीव्यू आपको दिखा देते हैं, टीम का प्रीव्यू आप देख लीजिए, उसके बाद जो है आपसे गिवे का क्वेश्चन पूछेंगे। चलिए अब जो है टीम टीम का जो है उम्मीद है कि आपने स्क्रीनशॉट इसका ले लिया होगा। गिवे का क्वेश्चन पूछ लेते हैं। देखो यार गिवे के लिए तीन सौ रुपीज़ मिलेंगे आपको, जो भी यहाँ पे बंदा जो है यूज करेगा एल के एन वर्सेज जो है आपको क्या लिखना है सी एस के, आपको लिख देना है hash tag L K N versus C S K. ये लिखोगे भाई तभी जो है आपका गिवे में पार्टिसिपेट माना जाएगा। टॉस के पहले आंसर दे देना और भाई अगर मैं बात करूँ तो एडिट मत करना अपना कमेंट, अदरवाइज जो है आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। आपको ये बताना है कौन सा प्लेयर जो है सबसे ज़्यादा रन मारेगा, उस प्लेयर का नाम लिखना है। कौन सा प्लेयर सबसे ज़्यादा विकेट लेगा, उस प्लेयर का आपको नाम लिखना है। दूसरा आपको ये गेस करना है कि यहाँ पर कौन सी टीम जो है टॉस वॉन करेगी। तो ये तीन आंसर अगर आपने दे दिए L K N versus C S K hashtag लगा के, तो भाई आप जो है हमारे गिवे के विनर बन जाओगे और आपको मिलेंगे तीन सौ rupees Google Pay, Paytm cash, PhonePe, आप चाहो तो ले सकते हो। बाकी वीडियो देखने के लिए आपका जो है बहुत बहुत धन्यवाद और उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अपने दोस्तों के भी साथ में इस वीडियो को जरूर से शेयर करिए। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूं आपको अगली वीडियो में।